सब्ज़ियाँ अक्सर हमारे घरों में थोड़ा बहुत बच जाती है, उसे आप फेंके नहीं। जैसे ये पत्ता गोभी के डंठल वाली सब्ज़ी है, इसको हमने फेंका नहीं, पत्ता गोभी के डंठल है जो सब्ज़ी बनाने के बाद बच जाती है, वो इसमें डाल दिया। और इसका हम लोग बेहतरीन सा सूप बनाएँगे, बहुत ही स्वादिष्ट। गोभी डाल देंगे, मूली एक, धनिया पत्ती, गाजर, टमाटर, हरी मिर्च, तीखा जितना आपको रखना है उसके हिसाब से हरी मिर्च डालेंगे और मटर भी डाल देंगे। जो भी सब्ज़ी आपके पास बची है सारी सब्ज़ियाँ डाल दीजिए, जितनी सब्ज़ियाँ डालेंगे उतना ही स्वादिष्ट बनेगी। और पानी हमने इसमें दो गिलास लिया है, आपको अगर गाढ़ा रखना है तो पानी कम डालिएगा। और इसमें एक बड़ा प्याज कट करके डालेंगे। और गरम मसाला में तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, दालचीनी और लौंग, इससे थोड़ा सा स्वाद बढ़ता है और खुशबू भी आती है। और एक बड़ा प्याज डाल देंगे कट करके और इसे धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम रखेंगे और जब पाँच से सात मिनट के बाद विसल निकल जाए तो इसे अच्छे से मैश कर लेंगे और गरम गरम ही मैश करेंगे और इसे छान करके अलग रख लेंगे। इधर हमने नॉर का ये mix vegetablessoup लिया है, एक दस रुपये वाली जो पाउच आती है वो, और इसी सूप से दो चम्मच इसमें से हमने लेकर के इसका एक घोल बना लिया है। इससे डालने से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है, स्वाद बिल्कुल बाज़ार से भी बेहतर बन जाएगी। आप एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इधर एक अलग बर्तन रखेंगे गैस पे, उसमें ये सूप डाल देंगे जो हमने अभी छाना है और उसमें ही ये नॉर का घोला हुआ सूप भी डाल देंगे और इसे पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच से तीन से पाँच मिनट ज़्यादा नहीं। उसके बाद जब ये अच्छे से पूरा मिक्स कर लेंगे, इसको चलाते रहेंगे ताकि नीचे नॉर का सूप घुले नहीं, सटे नहीं, सॉरी। और आधी छोटी चम्मच से भी कम चीनी, थोड़ा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। जितना आपको गाढ़ा रखना है, थोड़ा गाढ़ा रखना है तो और दो मिनट और पका लीजिए और इसे गर्मा गर्म निकालेंगे सर्व करने के लिए। इसमें बटर डालिए या फिर घी, गाय की शुद्ध घी डालिए और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। बहुत ही हेल्दी सूप है, घर की पूरी सब्जियों के साथ बनी है। इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।